नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका Mission Shikshan Samvad की ऑनलाइन क्लास पढ़ाई से प्रतियोगिता तक विषय विज्ञान और आज का प्रकरण है बल। बल फोर्स। बल वह बाह्य कारक है जो एक वस्तु दूसरी वस्तु पर आरोपित करता है। बल के प्रभाव। बल लगाकर किसी स्थिर वस्तु को गतिमान तथा गतिमान वस्तु को स्थिर किया जा सकता है अथवा किसी गतिमान वस्तु की चाल में परिवर्तन किया जा सकता है। बल लगाकर गतिमान वस्तु की दिशा में परिवर्तन किया जा सकता है। बल द्वारा किसी वस्तु की आकृति या आकार में परिवर्तन किया जा सकता है। बल के प्रकार। बल दो प्रकार के होते हैं, संपर्क बल कॉन्टैक्ट फोर्स, असंपर्क बल नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स। जब बल लगाने वाली वस्तु तथा जिस वस्तु पर बल लगाया जा रहा है दोनों एक दूसरे के संपर्क में हों तो ऐसा बल संपर्क बल कहलाता है। संपर्क बल के प्रकार। पेशीय बल। मांसपेशियों द्वारा लगाए गए बल को पेशीय बल कहते हैं, जैसे बैलगाड़ी को खींचना, पानी से भरी बाल्टी उठाना, किसी वस्तु को हथौड़े से पीटना। घर्षण बल। किन्हीं दो सतह के संपर्क तलों के बीच सापेक्ष गति का विरोध करने वाले बल को घर्षण बल कहते हैं। घर्षण बल वस्तु और सतह के बीच रगड़ द्वारा उत्पन्न बल है जो उनके बीच सापेक्ष गति का विरोध करता है। घर्षण बल के कारण ही लोगों का चलना, दौड़ना, उठना, बैठना आदि क्रियाएं संभव होती हैं। पेंसिल तथा कागज के बीच घर्षण बल के कारण ही लिखना संभव हो पाता है। असंपर्क बल नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस। असंपर्क बल। जब किसी वस्तु पर बल लगाया जा रहा हो और वह वस्तु बल लगाने वाली वस्तु के संपर्क में ना हो तो ऐसे बल असंपर्क बल कहलाते हैं। असंपर्क बल के तीन प्रकार हैं, गुरुत्वीय बल, चुंबकीय बल, विद्युतीय बल।
गुरुत्वीय बल ग्रेविटेशनल फोर्स। पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपने केंद्र की ओर आकर्षित करती है। पृथ्वी के इस आकर्षण बल को गुरुत्वीय बल कहते हैं। चुंबकीय बल मैग्नेटिक फोर्स। चुंबक लोहे की कीलों को अपनी ओर खींच लेता है। चुंबक द्वारा कीलों पर लगाए गए इस बल को चुंबकीय बल कहते हैं। विद्युतीय बल। प्लास्टिक की स्केल को सूखे बालों अथवा कागज़ से रगड़ कर कागज़ के छोटे छोटे टुकड़ों के पास ले जाएँ तो कागज़ के टुकड़े प्लास्टिक की स्केल की ओर आकर्षित होने लगते हैं। कागज़ के टुकड़े और स्केल के बीच आकर्षित होने वाले बल को विद्युतीय बल कहते हैं।